स्वागत है आप सभी को Race series की वीडियो लेक्चर में। आज हम the fun they had का Part-2 एक्सप्लेनेशन को देखेंगे। अगर आपने अभी तक Part-1 एक्सप्लेनेशन की वीडियो नहीं देखी तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और class 9 का फुल कोर्स के लिए भी आप डिस्क्रिप्शन में चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो को करते हैं शुरू। मेरा नाम है निशांत, आप देख रहे हैं learning concept यूट्यूब चैनल। तो चलिए अब बढ़ते हैं हम अपने लेक्चर की ओर। उससे पहले मैं रिकेप करा देता हूँ Part-1 की एक्सप्लेनेशन को शॉर्ट समरी टाइप में। उस चैप्टर में हमने देखा सबसे पहले कि रिटन बाय इजैक एसिमोव, उन्होंने लिखा था कि मार्गी जो है अपने रात में अपने डायरी में लिख रही थी कि टाइटल क्या दी थी, today Tommy found a real book, कि आज टॉमी ने एक रियल बुक फाइंड की। वह उसे अपने घर की एटिक यानी छज्जे पर मिला था और वो किसके बारे में था लिखा हुआ, स्कूल के बारे में लिखा हुआ था। लेकिन मार्गी जो थी वो हेट करती थी स्कूल को, इसीलिए वो टॉमी से कही कि क्यों कोई स्कूल के बारे में लिखा। उसका रीजन भी बताया था मैंने कि क्यों वो हेट करती थी। और आपको एक होमवर्क है कि दोनों का एज बताना है, टॉमी और मार्गी का। तो अब बढ़ते हैं हम अपने 6 पैराग्राफ की ओर जहां से हमने इसे छोड़ा था। Tommy looked at her with a very superior eye. Tommy जो है मार्गी को देखता है सुपीरियर आई से, because it is not our kind of school. यहाँ पे इसके पहले जो है मार्गी पूछी थी कि क्यों कोई स्कूल के बारे में लिखेगा, तो वही रिप्लाई सुपीरियर आई में देख के वो टॉमी जो है मार्गी को रिप्लाई करता है क्योंकि ये हमारे काइंड का स्कूल नहीं है, stupid. This is not old kind of school that they had hundreds hundreds of years ago. यह स्कूल जो है वो सौ सौ साल पुराने स्कूल की बात है, यहाँ पे हमारे स्कूल की बात नहीं है। She read loftily, यहाँ पे लॉफ्टली का मतलब होता है सुपीरियर वे में वो पढ़ती, pronouncing the word centuries ago, बोलती है ओ सेंचुरीज एगो, वो भी सुपीरियर वे में बोलती है जिस प्रकार से टॉमी उसे बोलता है। फिर मार्गी जो है वो हर्ट हो जाती है क्योंकि वो जो है टॉमी जो है वो सुपीरियर वॉइस में बोलता है उससे, तो उसे हर्ट लगता है किसे, मार्गी को। Well I don't know what kind of school they had all time ago.
फिर मार्गी कहती अच्छा मुझे नहीं पता कि उस समय कौन से प्रकार के स्कूल होते थे उस समय। She read book over his shoulder while then said anyway they had a teacher. और यहाँ पे आप पिक्चर में भी देख सकते हैं कि मार्गी जो है वो शोल्डर के ऊपर से बुक को पढ़ती है और बोलती है कि अच्छा कोई नहीं, उनके पास भी तो एक टीचर होता है। Sure they had a teacher. फिर टॉमी कहता है हाँ उनके पास एक टीचर होता है, लेकिन ये कोई रेगुलर टीचर नहीं है। रेगुलर टीचर का मतलब रोबोटिक टीचर जो कभी भी एब्सेंट ना करे, रेगुलर क्लासेस ले। लेकिन जो ह्यूमन टीचर होता है वो तो इरेगुलर होता है, क्योंकि कभी दिन तबीयत खराब या और कोई कारण से वो नहीं भी ले सकता। It was a man, वह क्या है, एक आदमी है, ह्यूमन है। A man, how could a man be a teacher. फिर मार्गी टॉमी से कहती कि how could a man be a teacher, कैसे एक आदमी टीचर हो सकता है। वेल he just told the boys and girls same things and gave them homework and asked them question. फिर टॉमी कहता है कि वो जो है बॉयज और गर्ल्स को पढ़ाते हैं, सबको होमवर्क देते हैं और उनसे क्वेश्चन पूछते हैं, इस प्रकार से वो पढ़ाते हैं स्कूल में। फिर सेवंथ पैराग्राफ जो है, a man isn't smart enough. फिर मार्गी कहती है एक आदमी इतना स्मार्ट कैसे हो सकता है, रोबोटिक टीचर जितना स्मार्ट है उतना स्मार्ट कैसे हो सकता है। फिर जो है टॉमी रिप्लाई करता है कि श्योर he is, हो सकता है। और वो एग्जाम्पल देता है अपने फादर का, my father knows as much as my teacher, जितना मेरे टीचर जानते हैं उतने ही मेरे फादर भी जानते हैं। He knows almost as much, उतना ही वो जानते हैं। आई बेटचा, इसका अर्थ होता है कि बैट लगाना, बैट जो शर्त होता है उसे लगाना, इसका मतलब होता है। Margie wasn't prepare to dispute that, लेकिन मार्गी कुछ लड़ाई झगड़े के मूड में नहीं थी। वो कही, she said I wouldn't want a strange man in my house to teach me. फिर वो कहती है कि I wouldn't want, मैं अपने घर में किसी मैन को कैसे रहने दे सकती हूँ पढ़ाने के लिए, वो भी मेरे घर में। Tommy screamed with laughter, Tommy जो है हंसकर हंसकर बोलता है, you don't know much Margie, तुम ज्यादा नहीं जानती हो Margie. Teachers didn't live in the house, teachers जो हैं वो घर में नहीं रहते हैं। They had a special building and all the kid went there, और उनका एक स्पेशल बिल्डिंग होता है जहाँ पे सारे बच्चे जाते हैं।
And all the kids learned the same things, sure if they were same age. जो सेम एज के बच्चे होते हैं वो सेम थिंग लर्न करते हैं, वो स्पेशल बिल्डिंग जिसे कहा जाता है स्कूल। अब बढ़ते हैं हम अपने 8th paragraph की ओर। But my mother says a teacher has to be adjust to fit the mind of each boy and girl it teaches and that each kid has to be taught differently. फिर मार्गी कहती है लेकिन मेरी माँ जो है कहती है कि हर टीचर को बच्चे के माइंड के हिसाब से एडजस्ट करना पड़ता है और उसी के हिसाब से बच्चे को अलग अलग तरीके से पढ़ाना पड़ता है। Just the same they didn't do it that way then if you. और फिर टॉमी का मार्गी कहती है कि लेकिन एक ह्यूमन टीचर तो इतना सब कुछ नहीं कर पाएगा, सबके माइंड के अकॉर्डिंग तो नहीं हो पाएगा। फिर टॉमी कहता है if you don't like it, Margie said quickly. फिर वो टॉमी कहता है कि तुम इसे नहीं पसंद करती हो, don't like तो मत पढ़ो। लेकिन मार्गी वांट, she want, वो चाहती थी ये फनी स्कूल, क्योंकि उसके लिए तो ये फनी था क्योंकि वो तो वर्चुअल स्कूल में पढ़ती थी, लेकिन और ये ओल्ड स्कूल उसके लिए फनी था, इसलिए वो और भी इस स्कूल के बारे में पढ़ना चाहती थी, इसीलिए वो क्विकली बोली। They weren't even half finished when Margie's mother called Margie school. अभी तक उन दोनों ने आधा भी फिनिश नहीं किया था और उस तभी उसकी माँ, किसकी माँ, मार्गी की माँ कॉल करती है, मार्गी स्कूल का टाइम हो गया है। मार्गी लुक्ड अप, अपनी मम्मा की ओर देख के बोलती है not yet, अभी नहीं मम्मा, not yet mamma, now said Mrs Jones. लेकिन उसकी जो माँ है वो कहती है अभी अभी जाना पड़ेगा स्कूल के लिए। And it is probably time for Tommy school too. और ये भी लगभग जो है टॉमी के स्कूल का भी समय हो ही गया होगा। मार्गी सेड टू टॉमी, फिर मार्गी जो है टॉमी से कहती है can I read the book some more with you after school, क्या मैं तुम्हारे साथ यह बुक और पढ़ सकती हूँ स्कूल के बाद। तो क्या रिप्लाई आता है वो नाइन्थ पैराग्राफ में हम लोग देखते हैं। सेड नॉनचलेंटली, नन इसका मतलब होता है कि कोई चीज में इंटरेस्ट शो नहीं करना, वो बिना इंटरेस्ट शो किए हुए बस मे भी कह देता है और वहां से उठ के जाने लगता है विस्लिंग यानी सीटी बजा के, और उस डस्टी, क्योंकि वो ओल्ड बुक था तो डस्टी बुक को अपने आर्म में पकड़ के वो लेके चला जाता है। Margie went into the classroom, वो अपने क्लासरूम में जाती है। It was right next to her bedroom and the mechanical teacher was on and waiting for her. और वो जो उसका स्कूल रूम था वो उसके बेडरूम के बगल में था और मैकेनिकल टीचर जो थे वो उसका वेट कर रहे थे। He was always on at the same time except Saturday and Sunday. वो जो मैकेनिकल टीचर थे वो रोज एक ही समय में पढ़ाया करते थे सिवाय सैटरडे संडे। क्यों एक ही समय में पढ़ाया करते थे? क्योंकि उसका माँ का कहना था कि लिटिल गर्ल को अगर एक ही समय में रेगुलर आवर्स में पढ़ाया जाए, रेगुलर आवर्स में पढ़ाया जाए तो वो ज़्यादा अच्छे तरीके से पढ़ सकेगी। The screen was a lit up and it said today's arithmetic lesson is on the addition of proper fraction. और स्क्रीन जो है पे आप देख सकते हैं कि जो स्क्रीन है इसी प्रकार से यहाँ पे लिखा गया कि today's arithmetic lesson is on the addition of proper fraction बताया जाएगा। और लिखा रहा था कि प्लीज इंसर्ट स्टडी होमवर्क भी प्रॉपर स्लॉट में डालो। जो यहाँ पे स्लॉट है वो कैसे डालती थी, किसके द्वारा, पंच कोड के द्वारा। ये भी आपको याद रखना है। अब बढ़ते हैं हम 10th paragraph जो कि ये लास्ट है। Margie did so with a sigh. She was thinking about the old school. लेकिन वो जो है अभी भी पुराने ही स्कूल के बारे में सोच रही थी। आप फिगर में भी देख सकते हैं यहाँ पे डिस्प्ले में शो हो रहा है, लेकिन मार्गी जो है वो अभी भी पुराने समय में ही के बारे में ही सोच रही थी। पुराने स्कूल के बारे में क्या सोच रही थी कि जब उसके दादाजी के दादाजी एक लिटिल बॉय थे, all kids from the whole neighbourhood came laughing and shouting in the school yard, sitting together in school room, going home together at the end of the day. वो सोच रही थी कि उस एंजॉयमेंट जो ओल्ड स्कूल में बच्चों को आते थे, किड के साथ में खेलना, कूदना, शोर मस्ती करना, एक साथ पढ़ना स्कूल रूम में और एक साथ घर आना, ये सारे एंजॉयमेंट के बारे में, ये सारे चीजें के बारे में वो मार्गी सोच रही थी। They learn the same things so they could help one another with the homework of talk about it. और यह भी सोच रही थी कि अगर वो सारे बच्चे एक ही चीज सीखेंगे तो एक दूसरे को मदद भी कर सकेंगे अगर किसी को कोई चीज में प्रॉब्लम आती है, जैसा आप भी अपने स्कूल में करते हैं। And the teachers were people, और जो शिक्षक होंगे, जो टीचर्स होंगे पढ़ाने वाले, वो क्या होंगे, मैन होंगे, ह्यूमन होंगे, पीपल होंगे।
The mechanical teacher was a flashing on the screen, और उसका जो स्क्रीन था वो फ्लैश कर रहा था और उसमें आ गया कि when we add 1/2 and 1/4। यहाँ पे आप देख सकते हैं थोड़ा सा धुंधला है, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे फ्रैक्शन का एडिशन बताने लगा। ये कौन है? मैकेनिकल टीचर या robotic teacher. Margie was thinking about, लेकिन वो अब भी वही पुराने स्कूल के बारे में सोच रही थी। Kid must have loved it in the old days में बच्चों को बहुत ही मजा आता होगा पढ़ने में। She was thinking about the fun they had, और वो सोच रही थी कि उन समय जो फन होता होगा उन बच्चों को, उसके बारे में वो सोच रही होगी। इसी के साथ साथ हम अपने beehive का पहला चैप्टर जो फन they had है उसको कंप्लीट पूरी तरह से एक्सप्लेनेशन कर दिए हैं। अब आपको the fun they had का लिटरल मीनिंग भी, इस टाइटल का जो लिटरल मीनिंग है वो भी पता चल गया होगा कि जो फन था दे यानी उन समय में ओल्ड स्कूल के बच्चों के समय में जो फन था उसी के बारे में इस चैप्टर में बताया गया है। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much and keep smiling.